Hello friends, welcome to my channel Toronto Diaries. आज हम बात करेंगे कैसे मैंने Canada में लैंड करने के दो दिन के अंदर अपना G1 Licence ले लिया और दो महीने के अंदर कैसे मैंने अपना फुल जी लाइसेंस ले लिया। Let's get started. So दोस्तों, लास्ट ईयर मैं सेवन सितंबर को Canada में लैंड हुआ था और नाइन सितंबर को मैंने अपना G1 Licence ले लिया। मैं मिसिसागा के Drive Test सेंटर गया था अपना टेस्ट देने के लिए। तो हम शुरू से शुरुआत करते हैं। G1 Licence के लिए हमें दो टेस्ट देने होते हैं। एक टेस्ट होता है साइंस का, दूसरा होता है रूल्स का। साइन का टेस्ट थोड़ा इजी होता है because subconsciously हमने ये सब साइंस देखे होते हैं। जैसे कि आप इंडिया में ड्राइव करते हो या कहीं और ड्राइव करते हो तो आपने थोड़े बहुत साइंस वहाँ पर भी देखे होंगे। टर्निंग साइन हो गया या रेड लाइट अप्रोचिंग साइन हो गया या स्टॉप साइन तो खैर इंडिया में नहीं होता है, बट और बहुत सारे साइंस ऐसे होते हैं। वाइंडिंग रोड की रोड अगर टर्न हो रही है, हिली रोड है या नैरो ब्रिज आगे आ रहा है, तो इस तरीके के हमारे साइंस जनरली होते थे। और यहाँ पे भी अगर आप टोरंटो में आकर आप आप रह रहे हैं या आप टोरंटो में आके कुछ दिन आप रोड पे चलते हैं तो ऑब्वियसली आप वो साइंस रोड पर देखेंगे। एज अ पेडिस्ट्रियल भी आपको वो साइंस ईजिली याद हो जाते हैं सबकॉन्शियसली। और जो दूसरा टेस्ट होता है वो रूल्स का होता है। तो जब तक आप गाड़ी नहीं चलाते या जब तक आप रूल्स नहीं पढ़ते तब तक आपको रूल्स के बारे में पता नहीं होता। तो वो टेस्ट थोड़ा सा टिपिकल होता है जिसमें आपको पता होना चाहिए कि अगर आपने कोई गलती करी है, if let's say कि आपने कोई रेड लाइट जंप करी है, तो आपको कितने पॉइंट्स मिलेंगे। और अगर आपके नाइन पॉइंट्स हो जाते हैं या आपके फिफ्टीन पॉइंट्स हो जाते हैं तो क्या आपका लाइसेंस सस्पेंड होगा, और अगर आपका लाइसेंस सस्पेंड होगा तो कितने दिनों के लिए सस्पेंड होगा। तो इस तरीके के अलग-अलग रूल्स होते हैं। सो I would recommend कि आपको साइंस पे कम बट रूल्स पे ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने दो दिन के अंदर अंदर ही अपना G1 Licence दे दिया था, तो मैंने इंडिया से ही इन सबको पढ़ना शुरू कर दिया था। मैंने यूट्यूब पे कुछ वीडियोस आइडेंटिफाई करे थे जहाँ पर मेरे को 200 टू 300 क्वेश्चंस मिल गए थे। मैंने गूगल पे सर्च किया तो मुझे कुछ पीडीएफ डॉक्यूमेंट्स के लिंक मिल गए जहाँ पे मुझे क्वेश्चंस थे, तो उन क्वेश्चंस ने मुझे बहुत हेल्प किया। तो मैंने क्या किया, नाइन सितंबर को मैं मिसिसागा Drive Test सेंटर गया। वहाँ पर लाइन थी जो ज़्यादा लंबी नहीं थी, it was around fifteen twenty minutes wait. तो पंद्रह बीस मिनट मैंने वेट किया, उसके बाद मेरा नंबर आया, मैं अंदर गया और मैंने अपना G1 Test के लिए मैंने वहाँ पे जाके अपना पासपोर्ट दिया और मैंने बोला कि मुझे अपना G1 Test देना है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, वो ये थी कि आ, क्या आपके पास ड्राइविंग एक्सपीरियंस है या नहीं है। जैसे कि मेरे पास इंडिया से प्रायर ड्राइविंग एक्सपीरियंस था और मैं अपना DL Abstract लेकर आया था, तो वो उन्होंने मेरा DL Abstract एक्सेप्ट कर लिया। तो दो चीज़ जो कही जाती हैं सबसे इंपॉर्टेंट हैं वो है, नंबर वन, आप अपना DL Abstract इंडिया से लेकर आएँ या किसी और कंट्री से आ रहे हैं तो लेकर आएँ। और नंबर टू जो है वो है कि आप अपना जो कार्ड है वो चिप वाला लाएँ। जो आपका इंडिया का कार्ड है वो पेपर वाला नहीं लाइसेंस होना चाहिए, ठीक है, वो बिना चिप वाला लाइसेंस नहीं होना चाहिए। तो मेक श्योर अगर आपका चिप वाला लाइसेंस नहीं है तो आप अपने आरटीओ में जाएं और उसको चेंज करवा के चिप वाला लाइसेंस ले लें।
तो ये दोनों चीज़ें मैं इंडिया से लेकर आया था क्योंकि मैंने अपनी रिसर्च पहले कर ली थी। तो मैंने उनको बताया कि मेरे पास DL Abstract है, तो उन्होंने मेरा लाइसेंस एक्सेप्ट कर लिया। इसका मुझे क्या बेनिफिट हुआ कि जो मेरा वेट पीरियड था G1 से G2 का और G2 से जी का, मेरा वो वेट पीरियड ख़त्म कर दिया उन्होंने। जनरली अगर हम बात करें तो G1 से G2 के लिए हमें आठ महीने वेट करना पड़ता है और G2 से फुल जी के लिए हमें बारह महीने वेट करना पड़ता है। सो, मेरा लाइसेंस एक्सेप्ट हुआ इंडिया का, मेरा एक्सपीरियंस ऐड हुआ, प्लस उन्होंने मुझे ऑप्शन दिया कि मैं क्या मैं G2 देना चाहता हूँ या जी देना चाहता हूँ। तो मेरे पास ऑप्शन था, तो मैं डायरेक्टली जी दे सकता था, G2 स्किप करे भी, बट मैंने फिर भी सोचा कि मैं पहले G2 दूंगा। सो, उसके बाद मैंने अपना G1 टेस्ट दिया, जहाँ पे मैंने रूल्स का टेस्ट दिया, मैंने साइंस का टेस्ट दिया। I score pretty well, almost hundred percent. So एक क्वेश्चन मेरा गलत हुआ था रूल्स में और साइंस मेरे सारे सही थे। और उस दिन मुझे मेरा G1 का टेम्परेरी लाइसेंस मिल गया, जो उन्होंने मुझे प्रिंट आउट करके दिया। जो टेम्परेरी लाइसेंस मिलता है वो थ्री मंथ्स के लिए वैलिड होता है। तो उसमें जो एक्सपायरी डेट लिखी होती है वो थ्री मंथ्स के बाद की होती है। जैसे कि मैंने अपना नाइन सितंबर को टेस्ट दिया था, तो वो मेरे को मिला है नाइन्थ दिसंबर तक के लिए मुझे G1 का टेम्प्रेरी लाइसेंस मिला। तो मेरे को अब प्रैक्टिस करनी थी गाड़ी की, गाड़ी चलानी थी, बिकॉज एट दैट टाइम मेरे पास फुल टाइम अकोमोडेशन मैंने नहीं लिए था और जो मेरी अकोमोडेशन थी वो फिफ्टीन से मिलने वाली थी, वो टोरंटो में थी एंड मैं एयरबीएनबी में रुका था ब्रैम्पटन में। तो मैंने ये सोचा कि मैं अभी कहीं यहाँ पे सेशन लूँ या मैं टोरंटो जाके सेशन लूँ, बिकॉज मैं एक से एक्सटेंड नहीं कर सकता सेशंस। तो मैंने वेट किया। फिर जब मैं टोरंटो शिफ्ट हुआ उसके बाद अराउंड ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट के आसपास मैंने सेशन लेने शुरू किए, बिकॉज मैं नई अकोमोडेशन में मूव हुआ था, तो मुझे उसमें सामान खरीदना था सारा, अपना अपने घर को सेट करना था, वरना वर्क प्लेस सेट करना था, तो सारे काम करने थे मुझे। सो, मैंने वहाँ से क्लासेस शुरू करी। तो दो वीकेंड्स पे मैंने अप्रॉक्सीमेटली एट सिक्स आवर्स का सेशन लिया, जहाँ पे मुझे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ गया। ये गाड़ी चलाना बहुत ज़रूरी है बिकॉज यहाँ पर वो ये नहीं चेक करते हैं कि आपको गाड़ी चलाना आता है या नहीं आता है, क्योंकि इंडिया में मैं like I was driving for more than ten years, actually I was driving for thirteen fourteen years, तो उनको ये तो था, मेरे को ये तो था कि मुझे गाड़ी चलाना आता है, but the only thing was that observation. यहाँ पे सबसे ज़रूरी चीज़ है ऑब्जर्वेशन। जैसे कि अगर आपको मुड़ना है तो आपको ब्लाइंड स्पॉट चेक करना है, या आपको हर पाँच से दस सेकंड में अपने तीनों मिरर्स चेक करने होते हैं, central back mirror as well as both side mirrors. जब भी हमको इंटरसेक्शन क्रॉस करते हैं तो हमें लेफ्ट राइट लेफ्ट देखना होता है कि इंटरसेक्शन पे कोई ट्रैफिक नहीं है, कोई ट्रैफिक स्पीड में तो नहीं आ रहा है, कोई पेडिस्ट्रियल तो नहीं है। तो इस तरीके से ऑब्जर्वेशन का मेन गेम है यहाँ पर, रादर देन कि कि मैं गाड़ी ठीक चला पा रहा हूँ, नहीं चला पा रहा हूँ, ब्रेक कर रहा हूँ, नहीं कर रहा हूँ, वो भी होता है। So I have made a video on this, तो मैं आपको साथ लिंक शेयर कर दूंगा उस वीडियो का, या ऊपर आपको इसका लिंक दिख रहा होगा तो आप जाके मेरा वो वाला वीडियो भी अटेंड कर सकते हो, जहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि एक g2 test में वो क्या-क्या फॉलो करते हैं।
ठीक है, तो अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात पर। तो मुझे अपना टेस्ट जो बुक करवाना था जी टू, तब तक मेरे पास परमानेंट लाइसेंस नहीं आया था। तो मैं Drive Test dot C A की वेबसाइट पे गया और वहाँ पर जाके मैंने अपना लाइसेंस नंबर डाला, मैंने अपना ईमेल आईडी डाला और वहाँ पे था मेरा लाइसेंस एक्सपायरी डेट। तो जो मेरे पर टेम्प्रेरी लाइसेंस का एक्सपायरी डेट आया था, मैंने वो टेम्प्रेरी लाइसेंस का एक्सपायरी डेट आया, बट मैं लॉगिन नहीं कर पा रहा था। देन मैंने थोड़ी और रिसर्च करी तो मुझे याद भी आया कि जो मेरा लाइसेंस है वो फाइव ईयर्स के लिए वैलिड है। सो, जो एक्चुअली मेरी एक्सपायरी डेट है वो फाइव ईयर्स के बाद है रादर देन थ्री मंथ्स के बाद, क्योंकि जो उन्होंने मुझे प्रिंट आउट दिया है ये टेम्प्रेरी लाइसेंस है और जो मेरा परमानेंट लाइसेंस आएगा उसमें मेरे पास फाइव ईयर्स की डेट आएगी। Rather than putting ninth December as my end date, तो मैंने नाइन्थ सितंबर ऑफ 2026 अपना एंड डेट डाला और वो उसने मेरा एक्सेप्ट कर लिया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस, कोई भी अगर आप G1 Licence लेते हैं और अगर आप जी टू या जी के लिए Drive Test बुक कराना चाहते हैं, सो मेक श्योर कि आप जो, जो आपको पेपर मिला है उस पर जो एक्सपायरी डेट है वो ना लिखें, आप फाइव ईयर्स उसमें ऐड करें और वो आप एक्सपायरी डेट लिखें। अब हम चलते हैं टेस्ट पे। जब मैंने अपना टेस्ट बुक करवा लिया, मैंने प्रैक्टिस कर ली, तो फिर मैंने अपने एक इंस्ट्रक्टर की जिससे मैंने ट्रेनिंग ली थी उसी इंस्ट्रक्टर की मैंने गाड़ी बुक करी, मैंने अपना टेस्ट दिया। तो मैंने डाउन्स व्यू में अपना टेस्ट दिया था। इवन दो डाउन्स व्यू के थोड़े से फीडबैक अच्छे नहीं हैं, वहाँ पे थोड़ा फेलियर रेट ज़्यादा है, ट्रैफिक ज़्यादा है, बट स्टिल मैंने अपना जी टू और जी दोनों डाउन्स व्यू में दिया। तो मैंने सेकेंड अक्टूबर को अपना जी टू लाइसेंस क्लियर किया। एंड देन मैं थोड़ी सी कन्फ्यूजन में था कि मैं क्या करूँ, रादर या तो मैं क्या करता कि मैं गाड़ी उन्हीं इंस्ट्रक्टर के साथ चलाता which was charging me like forty five dollars per hour, तो मैं सोचता कि मैं दो घंटे चलाऊंगा तो नाइन्टी नाइन्टी फाइव डॉलर्स खर्च कर दूंगा, and they will only take me on highway for five minutes, ten minutes, not more than that. वो हाईवे पे आपको लेके जाते हैं, मर्ज इन कराते हैं, मर्ज आउट कराते हैं और उतार देते हैं। तो मैंने दो बार वीकेंड पे गाड़ी रेंट करी, मैं नायग्रा गया, तो हाईवे पे मैंने पूरा रास्ता, टोरंटो से नायग्रा का रास्ता कुछ 170 180 किलोमीटर्स के आसपास है I guess, one and half hours लगते हैं। सो उसमें मुझे बहुत अच्छी मर्जिंग की प्रैक्टिस हो गई, लेन चेंजिंग की प्रैक्टिस हो गई। जो मेन प्रॉब्लम आती है हाईवे पे चलाने में as compare to India and as over here in Canada, ये क्या है कि इंडिया में जब हम फर्स्ट लेन में चलाते हैं तो हम फास्टेस्ट कार होते हैं। मतलब अगर आप ट्रक से ओवरटेक ले रहे हो तो ट्रक 50, 60, 70 किलोमीटर पर आवर पे चल रहा होगा। बट यहाँ पर आप किसी भी लेन पे हो, फर्स्ट सेकंड थर्ड, हर लेन 110 पर है। इवन दो अगर आपके बगल से ट्रक भी आपको ओवरटेक कर रहा है तो वो भी 110 120 कर रहा है, पे कर रहा है। थोड़ा अजीब लगता है एक बार तो कि आपके बगल से गाड़ी निकल रही है जो आपकी ओवरटेकिंग साइड नहीं है, वहाँ से आपको गाड़ी 120 पे क्रॉस कर रही है। बट वो ये धीरे धीरे आपको उसका एक्सपीरियंस होता है, धीरे धीरे आपकी वो स्किल बिल्ड हो जाती है। सो देन मैंने अपना जी लाइसेंस दिया। So I got my G licence on twenty fourth October.
रीज़न क्या था कि मेरे को इतना टाइम नहीं चाहिए था अपना प्रैक्टिस करने के लिए, but at that time Covid ख़त्म हुआ था, उसके बाद immediately drive test centres open हुए थे तो डेट्स नहीं मिल रही थी, तो डेट्स मिलने में बहुत बहुत टाइम लग रहा था। सो इसीलिए मुझे थोड़ा टाइम लगा अपनी डेट बुक कराने में। मतलब I was daily looking at the website कि कौन से Drive Test सेंटर पे मिलेगा। और डाउन्स व्यू मुझे थोड़ा ईजी लगा क्योंकि एक चीज़ उसमें सबसे अच्छी जो थी that was merging. I have heard कि बहुत सारे सेंटर्स ऐसे थे जहाँ पे merging was like from thirty to hundred, hundred and ten, but Downsview में जो हमारी एल एन रोड से हाईवे फोर ओ वन की मर्जिंग है वो सेवेंटी टू हंड्रेड थी। So that was that I found to be very good. मैंने वहीं प्रैक्टिस करी थी तो वो मुझे अच्छा लगा। So that is why I went for it. मैंने उस समय ये नहीं देखा था कि डाउन्स व्यू जो सेंटर है वो नंबर टू पे स्टैंड करता है फेलियर रेट में, अदरवाइज मैं किसी और सेंटर पे देता, but at that time I did not think about it कि मेरे को देखना चाहिए या ऐसे Drive Test सेंटर्स के परसेंटेज अलग होते हैं। जैसे कि मैंने कभी वीडियो भी बनाया था कि कौन सा Drive Test सेंटर आपको अवॉइड करना चाहिए। सो ऊपर अभी आपको लिंक दिख रहा होगा, तो अगर आपको वो वीडियो देखना है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा गाइस तो प्लीज़ मुझे इस वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसे ही आपके लिए वीडियोस बनाता रहूँगा। Thank you, have a good one, bye bye.